भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं Prime TV का खास कार्यक्रम WEEKEND CHARCHA. दोस्तों, WEEKEND CHARCHA में हम हर बार एक नया मुद्दा लेते हैं, क्योंकि हर मुद्दे का ताल्लुक सीधे सीधे जनता से है। और इस बार भी वही मुद्दा लेकर आए हैं जिसका सीधा जुड़ाव आम जनता से है। पर इस बार जो हमारा मुद्दा है उसका जनता के जिंदगी से जुड़ाव है, क्योंकि जिस तरह से ओमिक्रॉन के मामले बढ़ रहे हैं, एक अपने आप में बड़ा प्रश्न है, कैसे इससे निपटेंगे। अगर हम कोरोना की पहली लहर की बात करें तो उतनी ज़्यादा दिक्कतें नहीं रही थी, कोई समस्या नहीं रही थी और सरकार बहुत कुछ उसको रोक पाई थी, क्योंकि लॉकडाउन लगा दिया गया था और संक्रमण की स्थिति भी खराब नहीं थी। पर अगर दूसरी लहर की बात करेंगे तो उससे कहीं ज़्यादा संक्रमण था, डेल्टा वेरिएंट था और बड़ी संख्या में लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी उस दूसरी लहर में। और ख़ास तौर से जब दूसरी लहर में चुनाव हुए थे, उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव, उसमें भी कई परिवार उजड़ गए। देखिए, मुआवजा मिलता है और मुआवजा पर किसी चीज़ का मरहम नहीं है। मुआवजा केवल वो होता है कि आपको सहूलियत है, पर मरहम जिसके परिवार का मुखिया इस बीमारी के चलते चला गया है, उसकी ज़िंदगी का क्या, उस परिवार का क्या। पर इस बार जब ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं तो देखा जा रहा है कि इन मामलों के बीच भी लगातार राजनीतिक दल हैं वो रैलियां कर रहे हैं, सभाओं कर रहे हैं और यात्राएं निकाल रहे हैं। राजनीतिक दल चाहे सत्ता से हो चाहे विपक्ष से हो, राजनीति तो राजनीति ही है। और रैलियों में जाता कौन है? रैलियों में वही जाते हैं जो आम जनता है, चाहे यात्रा हो, चाहे रैली हो, चाहे सभा हो। और हाईकोर्ट ने भी इस पर बड़ा फैसला लेते हुए एक निवेदन किया है देश के प्रधानमंत्री से भी और इलेक्शन कमीशन से भी, चुनाव आयोग से भी, कि जो चुनाव हैं, पांच राज्यों में चुनाव होने हैं, उनको टाला जाए, जिससे कि इस तरह की जो रैलियां हो रही हैं उन पर लगाम लग सके और आम जनता को अपनी ज़िंदगी से हाथ ना धोना पड़े। तो आज का हमारा जो मुद्दा है वो है रैली या कर्फ्यू, क्योंकि अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो 17 नवंबर तक वहाँ कर्फ्यू था, उसके बाद हटाया गया था और फिर दो दिन पहले शिवराज सरकार जो मध्य प्रदेश में है उन्होंने वहाँ पर कर्फ्यू लगा दिया है रात को 11 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक। और उसी पटकथा पर चलते उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो लगातार कोरोना के दूसरे लहर में भी सक्रिय रहे और लगातार बड़ी प्रयास किए कि आम जनता को नुकसान ना हो, उनकी जान ना जाए, उन्होंने भी कर्फ्यू की घोषणा कर दी। पर कर्फ्यू केवल रात को लगता है और दिन में रैलियां होती है, ये मुझे सिस्टम समझ नहीं आया है। और आज इस मुद्दे पे हमारे साथ बात करने के मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से देशबंधु दीक्षित जी और समाजवादी पार्टी से प्रदीप चौधरी। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है।
तो जैसा कि मैंने बताया कि रैली या कर्फ्यू, क्या मानते हैं कि अगर ओमिक्रॉन बढ़ रहा है, लगातार मामले आ रहे हैं, लगभग लगभग 400 के मामले इस समय देश में हो चुके हैं। हालांकि उत्तर प्रदेश में वो मामले नहीं हैं अभी तक, कुछ हद तक राहत है, पर जिस तरह से मामले बढ़ रहे हैं और जैसा कि डब्ल्यू एच ओ का गाइडलाइंस है कि इस जो जो ये वेरिएंट है ओमिक्रॉन, ये वेरिएंट 60 गुना तेजी से बढ़ता है जो पिछला वेरिएंट था डेल्टा वेरिएंट से अपेक्षा। तो जो ये रैलियां हो रही हैं, सभा हो रही हैं, इसमें जनता आती है, इस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। और अगर कार्रवाई हो रही है तो नाइट कर्फ्यू की हो रही है। गाइडलाइंस बनाई जा रही है शादियों के लिए कि अगर शादियों में होती है तो 200 लोगों की अनुमति है, पर वही गाइडलाइंस सभाओं और रैली पर क्यों नहीं बनती है, जबकि उसमें भी बड़ी संख्या में लोग जुड़ते हैं। तो अगर हम बात करते हैं तो जवाब लेते हैं डीसी से। डीसी, क्या कहना चाहेंगे इस मुद्दे पे आप?
देखिए, आज 25 दिसंबर है। सर्वप्रथम अपने मैं पार्टी के परम आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म जन्म की उत्सव को आप सभी चैन प्राइम टीवी के दर्शकों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। और एक महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी काशी विश्वविद्यालय के संस्थापक महामना मदन मोहन मालवीय की भी आज जन्म जयंती है। उनके लिए भी मैं आपके चैनल के सभी दर्शकों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। और गौरव जी, विशेष रूप से आपने जो आज मुद्दा छेड़ा ओमिक्रॉन का बढ़ता केस और रैली, यह एक बहुत संवेदनशील मामला है। देखिए, मैं आपकी डिबेट में इस टॉपिक पे कई बार आ चुका हूं और पहली लहर की आपने बात की, जैसा कि आपने अभी बताया कि पहली लहर में संपूर्ण लॉकडाउन हुआ। यह एक हमारे सामने चुनौती थी, किसी को भी नहीं मालूम था यह अदृश्य महामारी है, लेकिन हमारे श्रद्धेय प्रधानमंत्री ने, श्री नरेंद्र मोदी जी ने संपूर्ण लॉकडाउन लगाकर सबसे पहले लोगों के जीवन की, लोग कहते हैं जी है तो जीव है तो जहान है, उस मूल मंत्र को आगे बढ़कर संपूर्ण लॉकडाउन लगाकर संपूर्ण 130 करोड़ भारतीयों की जान बचाने की बात की। कालांतर में प्रयोग होते रहे, इसकी दवाई भी खोजने लगा जो विश्व में कहीं मौजूद नहीं था। और आपने दूसरे अब लहर की बात की जो डेल्टा वेरिएंट आया, क्योंकि यह एक गणितीय प्रणाली है और आप जानते हैं वैज्ञानिक तिथि में म्यूटेशन जब होता है तो वायरस अपना स्वरूप बदलता रहता है। तब भी हमारे पास ना कोई इसके लिए दवा थी, ना कोई टीका था, लेकिन सामने चुनौती आई तो उसका तकनीकी पहलू ये था कि आर्थिक रूप से जो हमारी चक्के हमारे बंद हो गए थे, तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने कहा जीवन के साथ जीविकोपार्जन की भी व्यवस्था की जाए। आपने देखा होगा लॉकडाउन में भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस दोनों का एक एक कार्यकर्ता, आप जानते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी हमारी पार्टी है।
जी दीक्षित जी, मैं यहाँ पर
उन्होंने धरती पर, मेरी बात पूरी हो जाए गौरव जी, मैं, मुझे एक मिनट और दीजिए, मैं अपनी बात एक एक कार्यकर्ता जमीन पर उतर कर सभी के लिए व्यवस्था करता रहा, जो समुचित व्यवस्था हुई।
जी जी।
उसके बाद आप जानते हैं कि हमारा देश बहुत ज़्यादा विकसित नहीं है, विकासशील, अच्छे अच्छे विकसित देश जहां स्वास्थ्य की, जिसमें आपको मैं बता दूं चाहे स्विट्जरलैंड हो चाहे फ्रांस हो, यहाँ तक कि ब्राजील के भी प्राइम मिनिस्टर आप जानते होंगे कि उन्होंने वह तो मीडिया के सामने रो तक दिए। उसके बाद भी हमने समुचित इलाज की व्यवस्था की, जो अप्रवासी भारतीय आए उनके लिए भोजन की व्यवस्था की, उनके लिए रोजगार की व्यवस्था की। अब आपने देखा होगा, और आज देखिए उत्तर प्रदेश का मैं बता दूं, उत्तर प्रदेश में जो 25 करोड़ की आबादी में लगभग 14.73 करोड़ लोगों को टीका लग चुका है, जिसमें 6 करोड़ 70 लाख को भी हमें आंकड़े आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, 6 करोड़ 70 लाख को दो डोज, दोनों डोजें, और लगभग 8 करोड़ 43 लाख लोग को पहली डोज लगी। और अभी भी वैक्सीन का काम हमारा निरंतर जारी है। अब आपने जो छेड़ा कि जो रैली है, आपने अभी देखा 28 तारीख विगत आने वाली है, दो दिन में चुनाव आयोग की एक टीम आएगी ही, जो भीड़ को आपको देखना है वह यहाँ पे पर्यवेक्षण करेगी और उसके बाद जो भी समुचित फैसला होगा इसके बारे में कोई टिप्पणी नहीं कर सकता हूं।
मैं आप मैं आपके पास सहमत हूँ, वैक्सीनेशन हुआ, सब कुछ हुआ, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। मेरा कहना यह है, जब नाइट कर्फ्यू लगाया गया है, कर्फ्यू लगाने का औचित्य क्या है?
मामा।
कर्फ्यू लगाने का सिर्फ एक उद्देश्य है कि लोग एक दूसरे से ना जुड़ें, जो रात की गतिविधियाँ है, रात में लोग चलते हैं, जो बाहर चलते हैं, रेस्टोरेंट चलते हैं, तमाम ऐसी चीज़ चलती हैं, उस पर रोक लगाई जाए और कुछ हद तक लोग एक दूसरे से ना जुड़े, इससे संक्रमण ना फैल सके। यहाँ पर जो कर्फ्यू लगाने का मुख्य उद्देश्य ये है। पर सबसे बड़ी बात है, जब हम लोगों को संक्रमण से बचाने की बात कर रहे हैं तो रैलियां और सभाएं क्यों हो रही हैं? क्योंकि नाइट कर्फ्यू रात में निकलता कौन है? रात में आम जन जो होता है, जो सामाजिक आदमी होता है, अमूमन जो अस्सी परसेंट आदमी वो घर में होता है, अपने परिवार के बीच में होता है, उसका बाहर निकलने से कोई मतलब नहीं है। बीस परसेंट आदमी ऐसे जो होते हैं जो रात में ड्यूटी करते हैं, रात में काम करते हैं, या उनकी जो संस्था है रात में चलती है, वहाँ पर काम करते हैं। पर जो हंड्रेड परसेंट आदमी जो दिन में काम करता है, दिन में रहता है और दिन में रैलियों में सभाओं में जा रहा है, मेरा क्वेश्चन केवल एक पार्टी से नहीं है, मेरा क्वेश्चन, मेरा प्रश्न जो है सभी पार्टियों से है कि रैलियां हो रही हैं, सभाएं हो रही हैं, विकास यात्राएं हो रही हैं, वो जनता को लेके क्यों नहीं समझ रही है कि ओमिक्रॉन बढ़ रहा है और इससे आने वाली स्थिति गंभीर हो सकती है। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि लगातार ओमिक्रॉन के मामले बढ़ते जा रहे हैं, सात गुना ज़्यादा तेजी से फैल रहा है। ठीक है, अब जानते हैं सपा, सपा कहना चाहेंगे भैया, प्रदीप चौधरी जी हमारे साथ मौजूद हैं। प्रदीप चौधरी जी, क्या मानते हैं जो इस तरह से जो रैली भी हो रही है, कर्फ्यू भी लग गया है, क्या आपकी विचार इस पर?
गौरव जी, मैं आपको बता दूँ, जिस तरीके के हालात, जैसे आपने कहा कि पहली लहर तो आई, दूसरी लहर जब आई थी उस समय पंचायत चुनाव कराए गए।
जी जी। हम्म हम्म
गवर्नमेंट चाहती तो पंचायत चुनाव को टाल सकती, लेकिन उस दूसरी भयानक लहर में पंचायत चुनाव करा करके हजारों की तादाद में मास्टर, पुलिसकर्मी, तमाम आम जनमानस, बीएलओ, बहुत लोगों के मौत के मुंह में ढकेलने का काम सरकार ने जबरन किया।
हम्म।
जिस आज स्थिति यह है कि भारतीय जनता पार्टी, मैं पूछना चाहता हूं, जब आपको ये पता रहता है कि लहर कब आने वाली है, आप डब्ल्यू एच ओ बताता है, तमाम वैज्ञानिक बताती है तीसरी लहर आने वाली है, दूसरी लहर आने वाली है, समुचित व्यवस्थाएं, या आप जिस तरीके से किसी दल पर आरोप नहीं लगा सकते, भारतीय जनता पार्टी आज सरकार में है और लगातार एक दिन में सत्रह, अठारह, बीस बीस जगह जन विश्वास यात्राएं कर रही है। जो जन जनता में अपना विश्वास खो चुके हों वो जन विश्वास के लिए लोगों के बीच में जा रहे हैं। जिस तरीके से इनका जन विश्वास अब खो गया है, आम जनमानस में भारतीय जनता पार्टी की कोई हैसियत नहीं बची है। ये माननीय अखिलेश यादव जी की भीड़ को देखकर बौखला गए हैं और ये कोई भी प्लानिंग करके चुनाव कराना नहीं चाहते। इस तरीके आप ये बताइए, हाई कोर्ट के जज साहब को अपील करने की जरूरत पड़ेगी? हाई कोर्ट को तो आदेश डायरेक्शन देना चाहिए। फिर चुनाव टालना या नहीं कराना ये प्रधानमंत्री का रोल तो नहीं है। चुनाव होना है, समय पर होना है, बाद में होना है, ये तो चुनाव आयोग तय करेगा।
इलेक्शन कमीशन से भी कहा है, दोनों से कहा है,
नहीं नहीं, आप, मैं पूछ रहा हूं, आप कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना। क्या ये संस्थाएं अब अपील करने लगेंगी? हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट अब अपील करने लगेंगे?
संज्ञान लिया है उन्होंने।
जिस तरीके से जिस तरीके से संस्थाओं का दुरुपयोग, जिस तरीके से बड़े बड़े संवैधानिक संस्थाओं को खत्म किया जा रहा है, लोकतंत्र को खत्म किया जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी अपना जनाधार खो चुकी है। सारे पांचों स्टेटों में जहां चुनाव होने, आप ये कुछ भी जतन कर लें, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की अब चुनाव राजनीति सरकार में वापसी नहीं होगी।
जन जनता परेशान है, जनता ही उन विकास यात्राओं में जाती है। आपकी पार्टी की भी रैलियां हो रही हैं, उसमें भी जनता जा रही है, लाखों की संख्या में हजूम जुड़ रहा है।
जी
तो मेरा कहना यह है कि जनता आपकी भी है और जनता इनकी भी है, जनता तो सबकी है।
जी नहीं, जनता तो पूरे प्रदेश की है।
फिर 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 क्या आप आप सबसे पहले पहल करते हुए अपनी रैलियों या सभाओं पर रोक लगाएंगे? मैं सपा से ये पूछना चाहता हूं।
नहीं, ये तो देखो, रोक लगाना है ना लगाना है, बेहतरी के लिए क्या करना है। देखो, गवर्नमेंट जब सरकार में कोई होता है तो लगातार ये उद्घाटन का लाखों तमाम संसाधन सरकारी बस लगा करके
बंगाल प्रदीप जी, बंगाल में चुनाव बंगाल में चुनाव हो रहे थे, उस समय जब कोरोना फैल रहा था, दूसरी लहर के लगातार मामले आ रहे थे, तो कांग्रेस पार्टी द्वारा अपनी रैलियों को, सभाओं को रद्द करने का एक जो फैसला किया गया था, आपको जानकारी होगी इसकी, उसके बाद अन्य पार्टियों ने भी, उसके बाद अन्य पार्टियों ने भी इस तरह फैसले किए, तो क्या मानते हैं सपा ऐसी पहल करेगी उत्तर प्रदेश में?
जी बिल्कुल जानकारी है, बिल्कुल। नहीं, अब गवर्नमेंट का, मेरी बात सुनिए, सपा समाजवादी पार्टी अपने प्रदेश की जनता की बेहतरी के लिए काम करती है।
हम्म।
अपने हर एक एक जो कार्यकर्ता है, वोटर है, हमारा सम्मानित प्रदेश की जनता है, हम उनका सम्मान करते हैं, उनकी बेहतरी के लिए हम काम करते हैं, चाहे सरकार में रहे या विपक्ष में रहे। लेकिन इन सारी चीजों की व्यवस्था होनी चाहिए, हर चीज का पालन होना चाहिए। और फिर जो जनता लगातार, भाई ये तो जिम्मेदारी इनकी ज्यादा है ना, हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन सत्ता के लोगों को ये लगातार माइक्रो जो पहले से बताया जा रहा है उसके बाद ये लगातार जनविश्वास यात्रा है। तो जब विश्वास खो चुके हैं जनता में, आज वो जनविश्वास यात्रा में इनका एक एक मंत्री, एक एक उप मुख्यमंत्री, दूसरे प्रदेशों के मंत्री लगातार घूम रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, तो ये लोग बौखला गए हैं और ये लोग सत्ता में वापसी चाहते हैं, उसके लिए कुछ भी करेंगे, चाहे इन्होंने प्रदेश की जनता को मौत के मुंह में ढकेलना पड़े।
मेरा जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं,
आप देख रहे होंगे पंचायत चुनाव में इन्होंने मौत के मुंह में ढकेला लोगों को। पंचायत चुनाव में जो लहर आई, जो भयानक था, हर किसी ना किसी का व्यक्ति है, रिश्तेदार या कोई चला गया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को चुनाव चाहिए था। बंगाल में देखिए आप, भयंकर लहर थी और लाखों लोग जुड़ते थे बिहार और बंगाल में। तो ये लोग सत्ता के हिसाब से चीजों को मोड़ते हैं, इनका प्रदेश की जनता से, आम जनमानस से कोई सरोकार नहीं है।
जवाब लेते हैं, जवाब लेते हैं। दीक्षित जी
भारतीय जनता पार्टी शुद्ध पॉलिटिकल पार्टी है और केवल और केवल सत्ता के लिए काम करती है, ना जनता के लिए काम करती है, ना नौजवान के लिए काम करती है, ना विकास के लिए काम करती है।
जवाब, जवाब, जवाब लेते हैं,
इनको सत्ता में बने रहना है, चाहे किसी को भी मौत के मुंह में नहीं झोंकना पड़े।
जवाब लेते हैं, जवाब। दीक्षित जी क्या कहना चाहेंगे?
मैं अपने सपा के मित्र को सबसे पहले तो एक बात बता दूँ, आपको जन विश्वास यात्राओं से समस्या है या ओमिक्रॉन के मुद्दे पे? सबसे पहली बात तो हमारे जो गौरव जी ने आज का मुद्दा लिखा है कि ओमिक्रॉन के कारण रैली स्थगित करना, तो उन्होंने जब प्रश्न पूछा तो आपने टाल मटोल कर दिया। क्या आप लोग रैलियां बंद करेंगे? आप लोग तो हमारी वैक्सीन पे ही क्वेश्चन मार्क। और पहले मैं सपा के मित्र से पूछता हूँ, क्या आपने लगवा ली? आप तो हमारी वैक्सीन को कहते थे विदेशी वैक्सीन है, जिसको आज पूरे आज आज नहीं, आपने लगवा ली कि नहीं?
हम वैज्ञानिकों को सम्मान करते हैं, मेरी बात सुनिए
पहले मेरे प्रश्न का उत्तर दे कि आप भी कह देंगे कि
देशबंधु जी, मैं जवाब दे रहा हूं, ये बताइए, ये मैं जवाब दे रहा हूं आपको, जवाब सुन लीजिए ना, लगवाइए।
नहीं, आप बताइए आपने लगवा ली कि आपने भी कह दिया विदेश की बस है, और उसके बाद आप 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 तो हमारी वैक्सीन पे प्रश्न चिन्ह हो गए।
हाँ वही मैं बताने जा रहा हूं, वही मैं बताने जा रहा हूं।
हमारे माननीय मुलायम सिंह ने तो लगवा ली, यह तो यह तो न्यूज़पेपर में सबने पढ़ा, लेकिन क्या आपने लगवाई कि नहीं?
अरे आपकी वैक्सीन कैसे होगी? देश की वैक्सीन है भाई, आप कौन है? आप वैक्सीन बनाते हो क्या? आप वैक्सीन बनाते हो क्या? वो हमारे वैज्ञानिकों, हमारे देश की वैक्सीन है, वो हमारे देश की वैक्सीन है, हमारे वैज्ञानिकों ने बनाई है।
नहीं कि आपकी विदेशी है। अरे आप तो उस पर आप आपने लगवाई कि नहीं?
लेकिन जिस तरीके से आपने कहा ना, अभी आपने कहा कि मेरी वैक्सीन, आपकी वैक्सीन कैसे हो जाएगी?
आप तो प्रश्न चिन्ह आप तो वैज्ञानिकों पे भी प्रश्न चिन्ह लगाते।
वो भाजपा की वैक्सीन नहीं है, वो देश के वैज्ञानिकों ने, हमारे डॉक्टर ने मिलकर वैक्सीन बनाई है, वो किसी व्यक्ति की वैक्सीन नहीं हो सकती।
और जब कोरोना था तो आप लोग कहाँ थे? तो समाजवादी पार्टी कहाँ थी?
इससे पहले भी सरकारें रही है, पोलियो की भी वैक्सीन लगी है, पोलियो की ड्रैप ली है, चेचक की भी लगी है, प्लेग की भी लगी है।
आप हमारी जन विश्वास नहीं, आपने लिया कि नहीं लिया? सबसे पहले बताइए आपने वैक्सीन ली कि नहीं ली?
क्या क्या किसी ने नहीं कहा? मैं बता रहा हूं आपको, मैंने वैक्सीन लगवाई है, लेकिन जिस तरीके से मैं पूछ रहा हूं
आप हमारे जन विश्वास यात्रा पे खबर उठाते हो,
यहाँ
आपसे वैक्सीन, अरे मेरी बात
आप हमारी रैलियों पे प्रश्न उठाते हो, और
यहाँ मामला वैक्सीनेशन का
सुनिए,
उसके बाद भी
नहीं है।
वैक्सीन के प्रमाण पत्र पे मोदी जी ने फ़ोटो लगाया है,
हमारी सरकार तो आज भी निरंतर प्रयास कर रही है।
मुद्दे पे आइए, मुद्दे पे आइए,
जो लोग कोरोना में मरे हैं क्या उनके मृत्यु प्रमाण पत्र पे भी प्रधानमंत्री जी ने फ़ोटो लगवाया है?
गौरव जी, आपके मुद्दे के लिए बात करूं, ये झूठे आरोप लगाते हैं, बेबुनियाद आरोप लगाते हैं।
जो इनके कोरोना से लोग मरे ना, उन पर भी फ़ोटो होना चाहिए मृत्यु प्रमाण पत्र पे।
इनके शासनकाल में तथ्यों की बात नहीं होती है। सात अस्पताल बने थे, आज आपको बता दूं पूरे प्रदेश में पैंतीस अस्पतालों को विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है।
वैक्सीन पर लगा सकते हो, मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं लगाओगे। उनको कोरोना से मौत नहीं मानेंगे, उनको मुआवजा नहीं देंगे, उनको सर्टिफिकेट नहीं देंगे।
केवल झूठ बोलने के और केवल झूठे आरोप लगाने।
आप लोग आप लोग ये कह करके मैं मैं मैं, ये मैं शब्द ही देश को गड्ढे में ले जा रहा है।
आपको मैं बता दूं गौरव जी, सारे अस्पतालों में बच्चों के लिए चाइल्ड केयर की व्यवस्था की गई है और सबको बिना रजिस्ट्रेशन के वैक्सीनेशन लगाने लिए।
आज सारी संस्थाएँ बिक रही हैं, आज सारी सरकारी एजेंसियाँ बिक रही हैं, केवल मैं के कारण। ये सरकार व्यक्ति की नहीं होती है, सरकार एक समूह है, सबका अधिकार होता है, आम जनमानस चुनाव करता है, लेकिन आपका जो मैं है ना कि हमारी हमारी वैक्सीन, अरे आपकी वैक्सीन कहाँ से हो तो भाई?
अरे व्यर्थ व्यर्थ में गला मत फाड़िए, पहले आप वैक्सीन लगवा लीजिए, फिर आप कहेंगे ये विदेश की वैक्सीन है, फिर कह देंगे ये जिन्ना की वैक्सीन है, फिर आते हैं वैक्सीन की।
मुद्दे पे आते भाई, मुद्दे पे आइए, मुद्दे पे आइए।
और वही बात ओमिक्रॉन की, तो हमारा संज्ञान लेते हुए देखिए आपने जो बात की गौरव जी, मैं मुद्दे पर आता हूं।
जिन्ना पे आते हो, जिन्ना पे, जिन्ना की मजार पे चादर चढ़ाने सबसे पहले
यहाँ मुद्दा जिन्ना का नहीं है, यहाँ मुद्दा आम
आपने
आडवाणी जी गए थे।
आदमी की जिंदगी
आपने कहा
आडवाणी जी,
का है।
रात्रि में
आडवाणी जी जिन्ना
मैं आप दोनों को रोकना
ग्यारह बजे,
की मजार पर चादर चढ़ाने गए थे, क्या कहोगे?
चाहूंगा, मैं, मैं रोकना चाहूंगा।
आपने
प्रदीप जी, दीक्षित जी मुद्दे पे आइए।
आडवाणी जी क्यों गए चादर चढ़ाने जिन्ना के बाद? आडवाणी मत्था टेक के आए थे, आडवाणी आपका नेता नहीं है, क्या है आडवाणी?
यहाँ पर, यहाँ पर मुद्दा जिन्ना का नहीं है, यहाँ मुद्दा, यहाँ यहाँ मुद्दा प्रदीप जी आम जनता की जिंदगी का है।
आप करो तो लीला, दूसरा करे तो वाह वाह भाई वाह भाजपा।
उसी मुद्दे के लिए हम लोग बैठे हैं। हमको पुराने मुद्दे नहीं उखाड़ने ना उनसे बात करनी है। दीक्षित जी मैं आपका जवाब चाहता हूं कम शब्दों में।
अब देखिए, इनसे बात करो कोरोना की बात करते हैं जिन्ना की, इनसे बात करो रोटी की बात करते हैं मुसलमान की, इनसे बात करो शिक्षा की बात करते हैं पाकिस्तान की।
आप, आ, आप कम शब्दों में जवाब दीजिए। दीक्षित जी आप,
अगर ये चुप हो तो मैं जवाब दूं, नहीं तो ऐसे ऐसे
भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान के अलावा दो शब्द
प्रदीप जी,
ऐसे ऐसे
नहीं बोल सकती मंच
प्रदीप जी सुन लीजिए, जवाब ले
ऐसे बहस नहीं
पे खड़े होके।
लीजिए।
चलती, ऐसे बहस नहीं चलती।
प्रदीप जी सुन, जवाब ले लीजिए। दीक्षित जवाब कर।
मैं, आपने गौरव जी मुद्दा बढ़ाया, आपने देखा मध्य प्रदेश में, आपने खुद ही बताया दर्शकों को हमारे कि मध्य प्रदेश में ग्यारह बजे से पाँच, देखिए हमारे मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री, हमारी डबल इंजन की सरकार है, हमें लोगों के जीवन के साथ अगर हम संपूर्ण लॉकडाउन कर लेते तो यही सपा के हमारे मित्र प्रश्न चिन्ह, अरे भाई लोग बेरोजगार हो गए, सबका रोजगार छीन हो गया, पूरे देश में लॉकडाउन लगाने के लिए क्या जरूरत थी, तमाम बेबुनियाद आरोप लगा देते।
हम्म।
लेकिन आपको बता दूं वह प्रतिपल बैठक ले रहे हैं और उसके निर्देशित करने के क्रम में पहली बैठक उन्होंने देखी है, जैसे ही ओमिक्रॉन के अभी उत्तर प्रदेश में जीरो दशमलव जीरो टू फोर, मैं बता दूं जीरो पॉइंट जीरो टू फोर बहुत कम डाटा है, फिर भी रात ग्यारह बजे से सुबह पांच बजे तक कर्फ्यू लग गया। और उन्होंने देखिए बाहर से आने वाला, आपने देखा होगा हमारे उड्डयन मंत्री ने सभी एयरपोर्टों पे ट्रैकिंग, ट्रेसिंग और ट्रीटमेंट, ट्रिपल टी का कार्यक्रम जारी किया। अगर कोई बात शांति से सुनना चाहे तो मैं उसको जवाब दूं, केवल आरोप लगाना, हर एरोप्लेन पे जानते हैं यह ओमिक्रॉन प्रतिपल म्यूटेशन, देखिए वैज्ञानिक निधि से और डॉक्टरों ने बनाया, ये तो हमारी वैक्सीन को कह देते हैं विदेशी है, फिर कह देंगे मंदिर कब बन गया, फिर कह देंगे,
फिर आपकी वैक्सीन कहां से हो गई भाई? फिर
ये
फिर कह
आपकी वैक्सीन हो गई?
ये वैक्सीन देश की है,
देंगे मैं नहीं लगवाऊंगा,
अरे भाई आपकी
पहली बात तो ये साफ
फिर कह
वैक्सीन कहां से हो गई?
हो।
दूंगा ये भाजपा की वैक्सीन है।
देश के वैज्ञानिक, हमारे देश के वैज्ञानिकों ने बनाई है, हमारे देश के हमारे खून पसीने ने बनी है, हमारे टैक्स के पैसे से बनी है।
तो रोजी रोटी के साथ, रोजी रोटी के के साथ हमने जीवन की व्यवस्था की व्यवस्था की है।
आपने कोई अपनी, आपने आलू बेच के पैसा नहीं लगाया मानव में, वो हमारे देश की वैक्सीन है।
नहीं नहीं, आपकी वैक्सीन नहीं है, वो तो विदेशी वैक्सीन है।
हमें आपत्ति इस बात पे ठीक है, जो आप भाजपा करिए, भाजपा की वैक्सीन, वो भाजपा की वैक्सीन नहीं है। हम भाजपा की वैक्सीन नहीं लगवाना चाहते, हम भारत के वैज्ञानिकों की वैक्सीन लगवाना चाहते हैं।
आप अपनी आप अपनी पार्टी से पूछ लीजिए,
हम भारत के निवासी हैं, हमारा टैक्स पेयर है। ये देश हमारे पैसे से चलता है, हमारे टैक्स से चलता है।
आपने लगवाई कि नहीं लगवाई, पहले ये बताइए, आपने लगवाई कि नहीं लगवाई,
भाजपा के आलू बेचने से नहीं चलता है
यहाँ
आपने लगवाई कि नहीं लगवाई?
या भाजपा के चंदे से नहीं चलता है देश।
यहाँ मुद्दा वैक्सीनेशन लगाने का नहीं है, यहाँ मेरा मुद्दा साफ है कि अगर नाइट में कर्फ्यू लगा है, हाईकोर्ट संज्ञान ले रहा है,
नहीं, वो साथी बार बार कह रहे हैं गौरव जी कि हमारी वैक्सीन, हमारी वैक्सीन।
नहीं वैक्सीन देश की है, वैक्सीन किसी पार्टी की नहीं है, मैं स्पष्ट कर दूं, वैक्सीन देश की है और देश के नागरिक होने के नाते, देश के नागरिक होने के नाते वैक्सीन सबको लगानी चाहिए।
अरे आपको पता नहीं कहा क्या क्या कहने लग जाए। यस, वैक्सीन देश की है, यही इनको समझाइए, इनको समझाइए। बार बार ये कह रहे हैं हमने लगवा दिया, नहीं, हमारे देश के डॉक्टरों ने, कर्मचारियों ने वैक्सीनेशन किया है, हमारे अधिकारियों ने वैक्सीनेशन किया है।
पर चूंकि पर चूंकि पर चूंकि प्रदीप जी
कोई भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय से वैक्सीन नहीं आई है या भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता वैक्सीन नहीं लगा रहा है, जो बार बार हमारी वैक्सीन हमारी वैक्सीन ये कर रहे हैं।
प्रदीप जी चूंकि विपक्ष ने जब वैक्सीन आई थी तो इस तरह के आरोप प्रत्यारोप के बयानबाजी हुई थी, इसी को बयानबाजी को लेके दीक्षित जी कह रहे हैं। पर मेरा कहना मेरा मेरा कहना मेरा सवाल ले लीजिए, मेरा कहना यह है, मेरा कहना यह है, अगर अगर कर्फ्यू अगर कर्फ्यू लग रहा है,
बिल्कुल, मैं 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 गौरव जी मानता हूं, विपक्ष ने हमारे मुख्यमंत्री जी ने ये कहा, ये नहीं कहा था कि मैं वैक्सीन नहीं लगवाऊंगा। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने ये कहा भाजपा की वैक्सीन नहीं लगवाऊंगा। भाजपा की कौन सी वैक्सीन है भाई?
अगर कर्फ्यू लग रहा है, लग चुका है, तो रैलियां और सभाओं में भीड़ को जुटाई जा रही है, उस पर कब फैसला आएगा? मैं इस क्वेश्चन के लिए, प्रश्न के लिए यहाँ बैठा हूं।
भाई गवर्नमेंट जो फैसला करेगी मानेंगे हम लोग, तो न्यायालय फैसला करेगा मानेंगे। ऐसा तो नहीं गवर्नमेंट रोक लगा देगी हम जबरन भीड़ लेके जाएंगे, ये तो गवर्नमेंट विचार करेगी ना।
बंग, बंगाल में बंगाल में न्यायालय ने फैसला नहीं किया था, पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी ने खुद फैसला लिया था रैलियों पर रोक लगाने की। ऐसा फैसला क्या सपा या भाजपा लेगी? मेरा आज का प्रश्न यही है।
हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी कोई उचित जो भी होगा समय रहेगा, समय रहते माननीय हमारे राष्ट्रीय पढ़े लिखे हैं, कोई हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अंगूठा छाप तो है नहीं जो लैपटॉप नहीं चला जान, जाना जानते हो।
कब तक
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लैपटॉप भी चलाना जानते हैं और डेस्कटॉप भी चलाना जानते हैं, मोबाइल भी चलाना जानते हैं। कुछ ऐसा तो है नहीं कि हमारे माननीय प्रधान मुख्यमंत्री जी लैपटॉप नहीं चला पाते तो अखिलेश जी नहीं चला पाते। इसलिए जो फैसला हमारे नेता लेंगे हम हमारी जनता के हित में होगा।
यहाँ पर यहाँ पर आपका आपके मुताबिक क्या मानते हैं, सभाओं पर रोक लगनी चाहिए, हाँ या ना?
मैं ये कह रहा हूं हमारे नेता का जो फैसला होगा, हमारी पार्टी का फैसला होगा, हमारे प्रत्येक कार्यकर्ता का फैसला, जो फैसला होगा देश हित में होगा, प्रदेश हित में होगा, हमारी जनता के भविष्य को देखते हुए फैसला होगा।
दीक्षित जी, दीक्षित जी जब बताइए
गौरव जी, सबसे पहले तो मैं मान लूं जी, ये प्रधानमंत्री को नहीं मानते, ये देश की किसी संवैधानिक संस्था को नहीं मानते और कहते हैं गवर्नमेंट जो निर्णय, अरे आप पहले अपनी पार्टी का तो पक्ष रखें, क्या आप अपनी रैलियों को बंद कर दें? हम तो प्रयत्न कर रहे हैं, हम तो प्र...
अच्छा, हम कह रहे हैं रैली होगी, आप मानोगे क्या? गवर्नमेंट ने कर्फ्यू लगा दिया, हमसे पूछ के लगाया क्या? रात 200 आदमी शादी में निकले, हमसे पूछ के की है क्या?
या, या तो
गवर्नमेंट अभी ऑर्डर कर दे रैली में 200 लोग जाएंगे, हम पालन नहीं करेंगे क्या?
गौरव जी, या तो इनको शांत, गौरव जी इनको शांत कराए, गौरव जी इनको शांत कराए, इस तरह बहस
या हम लोग आदेश करते हैं क्या? गवर्नमेंट में आप हो, जिम्मेदारी आपकी है, बेहतरी का काम आप करोगे, इलाज आप कराओगे।
भाई, भाई एक मुद्दा से आप, हाँ बोलिए, जवाब दीजिए, जब समय कम है।
नहीं होती। गौरव जी इनको शांत कराए, इस तरह बहस नहीं होती। अगर गवर्नमेंट निर्णय लेगी तो क्या आप उसको मानेंगे? गवर्नमेंट तो प्रयत्न कर रही है, गवर्नमेंट तो रोज नहीं, तो इस तरह बहस नहीं होती है।
अच्छा, ऐसा कोई आदमी जो गवर्नमेंट का निर्णय नहीं मानेंगे?
गौरव जी मैं इस तरह बहस नहीं करता हूँ।
नहीं, आप कर रहे हो ना बस, आप जब बातें ऐसी कर रहे हो,
नहीं गौरव जी मैं इस तरह बहस नहीं
आप अपना
आप ये बताइए रात्रि
करता।
पर, पर,
कर्फ्यू का निर्णय आपने हमसे पूछ लिया था क्या?
नहीं गौरव जी मैं इस तरह बहस नहीं करता हूँ।
प्रदीप जी
आप इनको शांत करें, जवाब ले लेने दीजिए,
नहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, रात्रि कर्फ्यू लगाए कौन नहीं मान रहा?
प्रदीप जी प्रदीप जवाब ले लेते जवाब एक एक करके एक एक करके बताइए, बोलिए दीक्षित जी।
नहीं तो इस तरह बहस नहीं करता हूँ। हमने गौरव जी जवाब ले लेने, बीच में इंटरप्ट जब ये बोलते हैं तो मैं इनको इंटरप्ट नहीं करता हूँ।
नहीं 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 बोले, नहीं बोले, आप बोलिए बोलिए, आप बोलिए
एक मर्यादा होती है और मर्यादा का पालन करना चाहिए।
बोलिए बोलिए बोलिए, सुनना मैं सुनना, जो सुनिए एक दूसरे को। हाँ बताइए।
मैंने आपसे कहा गौरव जी, जो आपने कहा रैलियों के लिए, मैंने आपको बताया 28 को चुनाव आयोग भी एक पर्यवेक्षक आ रहा है। हमारे मुख्यमंत्री जी ने, उनकी जो टीम है विशेष रूप से टीम 11 जो यहाँ पे सभी जिलों के 75 जिलों के डीएम को उन्होंने निर्देश कर दिया है कि चाक चौबंद व्यवस्थाएं कर दी जाएं और हम इस ओमिक्रॉन के संक्रमण से अपने, मैं बहुत जिम्मेदारी से आपके जिम्मेदार चैनल होने के नाते बहुत निष्ठापूर्वक कहना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश की 25 करोड़ जनता का ख्याल हमारे मुख्यमंत्री जी, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री प्रतिपल रखेंगे। उनकी एक एक बैठक में यह निर्देशित किया गया है कि रैलियों में आपने देखा होगा जैसे ही उनको पता चला, या मैंने बोला ना म्यूटेशन में यह रूप बदलता है, लेकिन जैसे ही उनको पता चला कि ओमिक्रॉन के कुछ भी केस, अभी आपने देखा होगा कि 7 या 8 केस जैसे पता चले तो उन्होंने रात्रि का कर्फ्यू, देखिए केवल सोशल डिस्टेंसिंग और वैक्सीनेशन ही इसका एकमात्र उपाय है।
लिया गया।
देखिए हम और हाँ
सोशल डिस्टेंसिंग बहुत अच्छी बात कही, सोशल डिस्टेंसिंग की ही बात हो रही दीक्षित जी यहाँ पर कि सोशल डिस्टेंसिंग अगर हम शादियों में बना रहे हैं, शादियों में 200 लोगों की हम बात कर रहे हैं कि 200 लोगों से ज़्यादा लोग, लोग शामिल ना हो, जिससे कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो सके, उसको बनाया जा सके। फिर रैलियों में के ऊपर ऐसी कोई गाइडलाइंस क्यों नहीं बनाई जा रही है कि रैलियों में, यात्राओं में, सभाओं में ऐसी व्यवस्था क्यों नहीं बनाई जा रही है, ऐसी व्यवस्था सरकार क्यों नहीं बना रही है जिससे कि संक्रमण को रोका जा सके, कि वहां पर 200 में संक्रमण फैलता है, यहाँ लाखों में नहीं फैलता है। तो ये बात मेरी समझ से परे है और यही मेरा आज का मुद्दा है।
देखिए गौरव जी, जो आपने कहा, अभी आपने देखा पिछला जो वर्ष हमारा दूसरी लहर के बाद जब हम इस पर काबू पा पाए तो आपने देखा होगा हमारी सरकार, दोनों सरकार ने, चाहे केंद्र की सरकार हो चाहे प्रदेश की सरकार हो, आपने देखा होगा वैक्सीनेशन के क्रम को सबसे तेज किया। प्रोटोकॉल की गाइडलाइन आज भी जारी है, आप भी देखते हैं। हम मानते हैं कि सूचनाओं के आदान प्रदान में थोड़ा विलंब हुआ, कुछ लोग जो है भीड़ का हिस्सा बनाते हैं। आपने देखा होगा सड़कों पर जितने बुद्धिजीवी हैं, सरकार भी प्रचार माध्यम से, आपका पूरा मीडिया तंत्र भी है, आज भी आप देखते हैं, आप लोग भी चैनल पे आते हैं और हमेशा अपने कार्यक्रमों से कहते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाए, मास्क का उपयोग हमेशा किया जाए, ज्यादा भीड़ भाड़ों से न बचा जाए। अब रही आपने बात की तो मैं आपके प्रश्न पे आऊंगा कि 200 की भीड़ की परमिशन दे दी। देखिए शादी विवाह से जुड़े बहुत सारे उद्योग हैं, आप जानते हैं 18 से 20 लोग, उसमें कैटर्स, बिजली वाला सब जुड़े रहते हैं। और रही बात लाखों की भीड़, तो मैं आपको बता दूं विगत 6 महीनों में जब ये केसेस कम हुए थे तब यह म्यूटेशन जो है बहुत कम हुआ था और इसमें भी आपने देखा होगा सभी वैज्ञानिकों, डॉक्टरों और इवन WHO विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा कि तीसरी लहर की आने की संभावना कम है और उसका उपाय भी बताया कि अधिक से अधिक लोगों को कम समय में वैक्सीनेशन किया जाए और उसके पर हम लोग ने कार्य परिलक्षित करते हुए उसको लक्ष्य मानकर आपने देखा आज हम एक सौ तीन दशमलव चार छह करोड़, एक सौ तैंतीस करोड़ में लगभग सत्तर प्रतिशत को पूरा कर चुके हैं।
समय समय कम है दीक्षित जी, मैं मैं मैं
और इन रैलियों पर अगर केसेस बढ़ते हैं तो हमारी सरकार तुरंत कार्रवाई करेगी। इस बात का मैं आश्वासन आपको आपके चैनल के माध्यम से आपको दर्शकों को दिलाना चाहता
वैक्सीनेशन पे मैं वैक्सीनेशन दीक्षित जी, वैक्सीनेशन अभियान की मैं तारीफ करता हूँ, सब कुछ ठीक है, रणनीति बहुत बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है, मैं इस पर कोई प्रश्न नहीं उठाता। मेरा प्रश्न केवल ये है कि जब हम गाइडलाइंस बना रहे हैं और हम कर्फ्यू लगा रहे हैं तो रैलियों सभाओं पर हम कब विचार करेंगे, कब आम जनता को इन सभाओं के माध्यम से संक्रमण फैलने से रोका जा सकेगा? मेरा प्रश्न केवल वही है, मेरा मुद्दा केवल आम जनता से जुड़ा है और इसीलिए आप दोनों का मैं पक्ष जानना चाहता हूं, क्या भविष्य में आपकी पार्टियां एक बड़ा निर्णय लेंगी कि हम रैलियां या सभाएं या यात्राएं नहीं करेंगे? इस पे आपका पक्ष कम समय में और आपका पक्ष कम समय में। दीक्षित जी अपना पक्ष दीजिए।
हूं। गौरव जी, मैं आपको, मैंने कहा ना, हमारे प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री और श्रद्धेय मुख्यमंत्री जी, जो दोनों लोगों ने इस मुद्दे पर बहुत ही बारीक नजर रखी है। आपको मैं ये आपके चैनल के माध्यम से और आपके श्रुति दर्शकों को यह आश्वस्त बड़ी जिम्मेदारी से करना चाहता हूं, यदि हमारे देश में ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ते हैं तो लोगों के जीवन की प्रथम उपाय लोगों की रक्षा करते हुए, लोगों के रोजगार की व्यवस्था करते हुए भी हम रैलियों पर लगाम भी लगाएंगे। और आप जानते हैं हमारे प्रधानमंत्री ने भी जब हमारे देश पर प्रश्न चिन्ह हमारे विपक्षी पार्टियों ने रखा, विश्व के तमाम देशों ने, इवन विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी प्रश्न चिन्ह उठाया, तब भी 130 करोड़ भारतीयों के इस सामूहिक संगठन का संकल्प है कि हम इस बीमारी से, इस अदृश्य बीमारी से लड़कर भारत को बचा सके और भारत को बचाएंगे।
चलिए चलिए जवाब, समय कम है, समय समय कम है, प्रदीप जी अपना जवाब दीजिए।
ऐसा है, मैं, हेलो
जी
गौरव जी, पहले तो गवर्नमेंट तय करे इनको क्या करना है।
जी। ठीक,
अभी ये भी आपने इनसे पूछा लेकिन एक भी बार नहीं कहा। ए, हम लोग, हमारे तो अकेले नेता रैली कर रहे हैं, केवल एक ही हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जाते हैं रोड शो या जो भी है, रथ यात्रा हमारी चल रही है। इनके तो दूसरे प्रदेशों से बीमारी लेके आ रहे हैं, दूसरे प्रदेशों से नेता आ रहे हैं, दूसरे प्रदेशों के मुख्यमंत्री यहाँ आ रहे हैं, एंड ऑल तमाम देश से लोगों को बुला करके ये अब जहां जहां प्रदेशों में बीमारियां फैली है उन प्रदेशों लोगों को बुला रहे हैं।
हम्म,
मध्य प्रदेश में कर्फ्यू लगा रहे हैं, शिवराज सिंह यहाँ प्रचार कर रहे हैं, उनके साथ उनके तमाम नेता आ रहे हैं।
ठीक है, हम्म हम्म, ठीक,
तो ये लोग अपने फायदे नुकसान के लिए चीजों को मैनिपुलेटेड करते हैं।
चले, हम्म
रही बात रैलियों की, हमारे नेता खुद बहुत समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं।
हम्म,
हमारे नेता कोई ऐसा नहीं जो लैपटॉप नहीं चलाना जानते हो, उनको पूरी जानकारी है।
फाइनल कमेंट दीजिए, फाइनल कमेंट दीजिए, फाइनल।
फाइनल कमेंट दीजिए प्रदीप जी, आपके मुताबिक।
फाइनल कमेंट है, हमारे नेता इस पर विचार करेंगे और जो नेता का आदेश होगा, पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ता का आदेश और नेता का जो आदेश फैसला होगा जनता के हित में होगा।
चलिए चलिए दीक्षित जी फाइनल कमेंट दीजिए।
प्रत्येक प्रदेश का एक एक व्यक्ति हमारे लिए देवतुल्य है।
चलिए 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 दीक्षित जी, दीक्षित जी कम शब्दों में कमेंट दीजिए, आखिरी कमेंट दीजिए,
हम प्रत्येक व्यक्ति की सुरक्षा और जान की कीमत जानते हैं, हम उनका सम्मान करते हैं।
देखिए, मैंने आपको पहले भी आश्वस्त किया और जो इन्होंने बताई शिवपाल, देखिए हमारे मुख्यमंत्री जी इतने संवेदनशील हैं।
जल्दी जल्दी करिए।
देखिए विपक्ष के माननीय अखिलेश यादव के परिवार में भी आपने देखा, अभी कोरोना से पीड़ित कोरोना से पीड़ित हुआ, उन्होंने तुरंत स्वयं देखिए बड़ा दिल रखकर तुरंत फोन द्वारा उनका हालचाल लिया, उनके लिए इलाज की व्यवस्था।
आप अपना बताइए कि आपके हिसाब हम्म
आपको बता दूं, हमारे देश का एक एक व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण है और इसके बारे में जो भी निर्णय होगा और जीवन की रक्षा और रोजगार के लिए हमारी सरकार तत्पर है और उचित से उन्हें अगर चुनाव स्थगित भी करने होंगे तो उस पर भी निर्णय होगा, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री संज्ञेय हैं, लोगों के रोजगार की व्यवस्था और रक्षा की व्यवस्था के साथ भी चुनाव भी अच्छी तरह सफल होंगे और हम विजयी होकर फिर पुनः सरकार बनाएंगे।
चलिए चलिए चलिए, समय कम है, समय कम है, समय कम है। चलिए चलिए, विजयी होगा वो वक्त बताएगा। फिर फिलहाल आज की चर्चा में इतना ही। सबसे बड़ी बात आज यहाँ पर यह है कि हम यहाँ पर चर्चा करने बैठे हुए थे कि हमारा मुद्दा था कि रैली या कर्फ्यू, अगर कर्फ्यू लगाया गया है तो रैलियां क्यों हो रही है, अगर गाइडलाइंस शादियों के लिए बनाई गई है तो सभाओं के लिए गाइडलाइंस क्यों नहीं बनाई गई है, क्योंकि जनता की जान से जुड़ा मुद्दा है। पर इस पर अभी भी कोई खास निर्णय नहीं आया है, केवल कर्फ्यू लगा के पे पटकथा पर चलने का प्रयास किया गया है। सपा का पक्ष कहना है कि सपा अगर जो हमारे अखिलेश जी चाहेंगे वो देखेंगे, जनता के लिए जो सोचेंगे उसके हिसाब से हम अपनी सानी जो रैली है या सभा है उस पर रोक लगाएंगे। बीजेपी के दीक्षित जी का कहना है कि बीजेपी निर्णय करेगी, जैसे जैसी जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से आने वाले भविष्य में हम फैसला करेंगे क्या करना है। पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अगर सभा पर रोक नहीं लगेगी, रैलियां लगातार चलती जाएंगी, यात्राएं निकलती जाएंगी, तो क्या हम संक्रमण के फैलने का इंतजार कर रहे हैं? क्या हम वो सोच रहे हैं कि संक्रमण फैल जाए फिर हम इसके लिए कार्रवाई करेंगे, फिर इसके लिए हम तैयारी करेंगे, फिर इसके लिए रणनीति बनाएंगे? तब तक मेरे ख्याल से बहुत देर हो चुकी होगी, क्योंकि समय अभी है। अगर अभी हमने कोई बड़ा निर्णय नहीं लिया तो इस निर्णय के कारण आने वाले समय में फिर जनता भुगतेगी और फिर उनको अपने खास लोगों को, अपने मुखिया को खोना पड़ सकता है। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार किसी बड़े मुद्दे के साथ फिर मिलूंगा। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।